प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे जनसंख्या वितरण के बारे में। जनसंख्या किसी भी देश की सबसे मुख्य संसाधन के रूप में हम देखते हैं उसको। अगर हम कहीं की भी जनसंख्या की बात करें तो वो एक मुख्य संसाधन होता है एक देश के लिए। अगर हम भारत की जनसंख्या की बात करें तो 121 करोड़ है 2011 के अनुसार। भारत की जनसंख्या की हम बात करें तो दे दुनिया का दूसरे नंबर का सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। चीन सबसे पहले नंबर पे आता है और दूसरे नंबर पे भारत आता है। अगर हम जनसंख्या के आंकड़ों की बात करें, उनके स्रोत की बात करें, वो कहाँ से आते हैं, तो सेंसस ऑफ इंडिया हर दस साल में हर एक आदमी की जो है गणना करता है। भारत के अंदर सबसे पहली जनगणना अंग्रेजी शासनकाल के दौरान हुई थी अठारह के अंदर, लेकिन ये पूरा भारत इसके अंदर कवर नहीं किया गया था, तो इसी वजह से 1871 की जो जनसंख्या की गणना थी वो पूरा उसके अंदर देश को कवर किया गया था और सबसे पहली पूर्ण जनगणना उसको माना जाता है। और उसके बाद से हर 10 साल के अंदर भारत की जन, जो जनसंख्या है उसको काउंट किया जाता है। अगर हम जनसंख्या के वितरण की बात करें तो बहुत सारे कारक होते हैं जो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करते हैं। अगर हम इन कारकों की बात करें तो बहुत सारे फिजिकल कारक होते हैं, नेचुरल नेचर के द्वारा किए हुए होते हैं। इसके अंदर हम रिलीफ की बात कर सकते हैं, ऊंचावच की बात कर सकते हैं, कहाँ पे मैदान है, कहाँ पे पहाड़ है, हम उन चीज़ों की बात कर सकते हैं, कहाँ पे नदी घाटियाँ हैं, कहाँ पे मरुस्थल है, ठीक है, कहाँ पे पानी का सोर्स अवेलेबल है, हम उनकी बात कर सकते हैं। अगर हम जनसंख्या वितरण का मैप देखें, आप देखोगे इसको, तो पूरा का पूरा जो उत्तरी भारत का मैदान है उसके अंदर जहाँ पे ज़्यादा बिंदु आपको दिख रहे हैं, एक बिंदु है जो वो <clears throat> population के मार्ग को दिखा रहा है, और जहाँ बिंदु पास-पास हैं वहाँ जनसंख्या ज़्यादा है, जहाँ बिंदु कम हैं, दूर-दूर हैं, वहाँ जनसंख्या विरल है, कम जनसंख्या है, हम उस रूप में बात कर सकते हैं। जब वितरण की हम बात करते हैं तो बहुत सारे कारक हैं, हमने बात की, फिजिकल कारक हैं, नेचर के द्वारा दिए हुए कारक हैं, और कुछ सोशो इकोनॉमिक कारक भी होते हैं जो जनसंख्या वितरण को प्रभावित करते हैं। अगर हम जनसंख्या की बात करें तो कई सारे स्टेट हैं जहाँ पे जनसंख्या बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें तमिलनाडु की, राजस्थान, कर्नाटक, गुजरात, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश, अगर इन स्टेटों को मिला दें तो छिहत्तर प्रतिशत जो जनसंख्या है वो इन्हीं स्टेट के अंदर निवास करती है। उसके बाद हम कई सारे फैक्टर हैं जो प्रभावित करते हैं। अगर हम जहाँ जहाँ पे पहाड़ी क्षेत्र हैं, हिमालय के कुछ भाग हैं, जिन जिन राज्यों में आते हैं, वहाँ जनसंख्या कम देखने को मिलती है। इसके विपरीत जो प्लेन एरिया के अंदर जो स्टेट बसे हुए हैं, वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा होती है। उसके बाद मानव निर्मित कारक होते हैं, इसमें आर्थिक कारक हो सकते हैं, सामाजिक हो सकते हैं, ऐतिहासिक कारक हो सकते हैं, हम उनकी बात कर सकते हैं। इनके अंदर महत्वपूर्ण कारकों के अंदर जहाँ पे स्थायी कृषि होती है, वहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा मिलेगी। कृषि का विकास कैसे हुआ है, मानव की बस्ती के प्रतिरूप कैसे हैं, परिवहन तंत्र कैसा है, ट्रांसपोर्ट के नेटवर्क की हम बात करें तो वो कैसा है, उन चीज़ों की हम बात कर सकते हैं। औद्योगिकरण किस लेवल पे पहुँचा हुआ है, हम उसकी बात कर सकते हैं। नगरीकरण कहाँ पे कितना हुआ है, उस रूप में हम बात कर सकते हैं। इसी वजह से जो नदीय मैदान हैं, तटीय क्षेत्र हैं, जहाँ पे जनसंख्या हमेशा ही ज़्यादा रहती है, इन्हीं इन्हीं वजह से रहती है। उसके अलावा भी बहुत सारे और फैक्टर होते हैं। इतिहास के अंदर सबसे पहली बस्ती कहाँ बसी थी, उसका हमेशा प्रभाव पड़ता है। ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी कैसी है, उसका हमेशा प्रभाव पड़ता है, कहाँ पे ज़्यादा है, कहाँ पे कम है, उन चीज़ों की हम बात करते हैं। और इन्हीं वजह से कहीं ना कहीं जो औद्योगिक नगर हैं या नगरीकरण की वजह से जो नगर बड़े हो गए हैं, उनके अंदर जनसंख्या हमेशा ज़्यादा होती है। दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, पुणे, अहमदाबाद, चेन्नई, जयपुर, ये इस टाइप के कुछ उदाहरण हम दे सकते हैं जिनका, जिनके अंदर जनसंख्या ज़्यादा देखने को मिलती है। अगर हम फिजिकल कारकों की बात करते हैं तो पूरा का पूरा धरातल कैसा है, जहाँ पे आवागमन मुश्किल होगा, जहाँ पे ट्रांसपोर्ट नेटवर्क बनाना मुश्किल होगा, जहाँ पे उद्योग धंधे नहीं होंगे, माइनिंग की एक्टिविटी नहीं होंगी, वहाँ पे पॉपुलेशन हमेशा ही कम देखने को मिलती है। जहाँ जहाँ पे औद्योगिक <clears throat> यूनिट लग जाती हैं किसी भी शहर के अंदर, वहाँ धीरे धीरे जो उद्योगों में काम करने वाले लोग हैं उनका केंद्रण बढ़ जाता है और इसी वजह से हम कह सकते हैं कि वहाँ जनसंख्या है जो उसका जो वितरण है वो ज़्यादा।